नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Yogesh Rana और आज का सवाल यह है कि देश के अगले राष्ट्रपति कौन बन रहे हैं। देश के अगले राष्ट्रपति के लिए 18 जुलाई को मतदान होना है और 21 जुलाई को काउंटिंग। इसलिए बड़ा सवाल यह है कि भाजपा अपनी पसंद के व्यक्ति को राष्ट्रपति पद पर जीत दिला पाएगी या जीत नहीं दिला पाएगी। वैसे तो कई सारे नामों पर चर्चा हो रही है, इन पर बात करेंगे, लेकिन पहले ये जानते हैं कि आखिर राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव होता कैसे है। राष्ट्रपति के लिए चुनाव की प्रक्रिया थोड़ी जटिल जटिल होती है, लेकिन इसे थोड़ी सी आसान भाषा में समझ सकते हैं। राष्ट्रपति का चुनाव सीधे जनता के वोटों से तय नहीं होता है, बल्कि जनता जिनको चुनती है उनके वोटों से राष्ट्रपति का चुनाव तय होता है। यानी इस चुनाव में सभी प्रदेशों की विधानसभाओं के चुने हुए मेंबर और लोकसभा तथा राज्यसभा में चुने गए सांसद वोट डालते हैं। राष्ट्रपति की ओर से संसद में नॉमिनेटेड मेंबर वोट नहीं डाल सकते हैं। राज्यों की विधान परिषदों के सदस्यों को भी वोटिंग का अधिकार नहीं होता है, क्योंकि वे जनता द्वारा सीधे चुने हुए सदस्य नहीं होते हैं। एक और बात, वोट डालने वाले सांसदों और विधायकों के वोट का वेटेज अलग-अलग होता है, यानी कि मूल्य अलग-अलग होता है। दो राज्यों के विधायकों के वोटों का भी मूल्य अलग-अलग होता है। इस समय देश के राज्यों के सभी विधायकों के वोट का वैल्यू पांच लाख तैंतालीस हजार दो सौ इकतीस है और वहीं लोकसभा के सांसदों का कुल वोट का वैल्यू पांच लाख तैंतालीस हजार दो सौ है। अब यह जानते हैं कि आखिर चुनाव में वोट कैसे डाले जाते हैं और यह भी जानते हैं कि भाजपा और भाजपा के समर्थित जो राजनीतिक दल है उनके वोट का टोटल कितना वैल्यू है और कितने वैल्यू की भाजपा को जरूरत पड़ेगी। क्या भाजपा अकेले अपने दम पर किसी को राष्ट्रपति बनवा पाएगी? वैसे इस चुनाव में एक खास तरीके से वोटिंग होती है जिसे सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम कहते हैं। यानी वोटर एक ही वोट देता है, लेकिन वह तमाम कैंडिडेट्स में अपनी प्रायोरिटी तय करता है। यानी बैलेट पेपर पर वह बताता है कि उसकी पहली पसंद कौन है, दूसरी पसंद कौन है, तीसरी पसंद कौन है, चौथी पसंद कौन है, इसी तरह अन्य जितने भी उम्मीदवार होते हैं। अब सवाल आता है कि मत के बाद मतगणना कैसे होती है। ये तो मत देने तक की बात हो गई। मतगणना के बारे में बात करें तो इसको जानने से पहले यह जानना जरूरी है कि राष्ट्रपति की चुनाव में सबसे ज्यादा वोट हासिल करने से जीत तय नहीं हो जाती है। राष्ट्रपति वही बनता है जो सारे वोट के कुल वेटेज का, कुल मूल्य का आधे से ज्यादा हिस्सा हासिल करता है। जैसे कि मैंने बताया, इस सारे अभी तक विधानसभा प्रदेश की देश की सारी विधानसभा के जो विधायक है वो और संसद के सांसद, इनके सबके वोट का जो कुल वेटेज है वो दस लाख अट्ठानवे हजार आठ सौ बयासी है। यानी जीत के लिए आधे से ज्यादा पांच लाख उनचास हजार चार सौ बयालीस अंक हासिल करने होंगे।
वोट काउंटिंग की बात करें तो इसमें प्रायोरिटी पर गौर करना होता है। सबसे पहले सभी मतपत्रों पर दर्ज पहली वरीयता के मत गिने जाते हैं। जैसा कि मैंने बताया, वोट देते समय वोटर को प्रायोरिटी तय करनी पड़ेगी, तय करनी होती है वहां के पहली प्रायोरिटी पर मैं इसको चुनता हूं, दूसरे पे इसको, इसको, इसको। और पहली वरीयता के वोटों से अगर इसी गिनती में से कोई उम्मीदवार जीत के लिए जरूरी वेटेज का कोटा हासिल कर लेता है, यानी कि आधे से ज्यादा, तो उसकी जीत हो जाती है। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है, किसी को भी आधे से ज्यादा पहली काउंटिंग में वोट नहीं मिलते हैं, इतनी वैल्यू, इतने मूल्य नहीं बन पाते हैं, तो पहले उस उम्मीदवार को रेस से बाहर किया जाता है जिसे पहली गिनती में सबसे कम वोट मिले। लेकिन उसको मिले वोट में यह देखा जाता है कि उसको वोट देने वालों की दूसरी पसंद क्या है, दूसरी पसंद किस उम्मीदवार को वोट जा रहे हैं। फिर सिर्फ दूसरी पसंद के ये वोट बचे हुए उम्मीदवार के खाते में ट्रांसफर किए जाते हैं। यदि ये वोट मिल जाने से किसी उम्मीदवार के कुल वोट तय संख्या तक यानी आधे से अधिक पहुंच जाते हैं तो वह उम्मीदवार विजयी माना जाता है। और अगर इसमें भी वो आधे से अधिक वेटेज नहीं पा पाता है तो दूसरे दौर में सबसे कम, कम वोट पाने वाले उम्मीदवार को रेस से बाहर किया जाता है और यह प्रक्रिया फिर से दोहराई जाती है। इस तरह वोटर का सिंगल वोट ही ट्रांसफर होता है। जब तक किसी उम्मीदवार को तय वेटेज के वोट ना मिले तब तक यह प्रक्रिया जारी रहती है। अब सवाल यह है कि इस बार राष्ट्रपति के लिए कौन-कौन उम्मीदवार हो सकते हैं। वैसे तो मीडिया रिपोर्ट में कई सारे नाम चल रहे हैं, लेकिन एक सच यह भी है कि भाजपा और भाजपा को समर्थन देने वाली पार्टियों के पास इतने मूल्य के वोट नहीं है कि वो अपने दम पर किसी को राष्ट्रपति बनवा सके। फिलहाल एनडीए को करीब तेरह हजार वोट कम पड़ रहे हैं। इसीलिए यह तय है कि एनडीए को अपने समर्थित, अपने द्वारा घोषित उम्मीदवार को जिताने के लिए बाहर से मत की, वोट की, वोट वैल्यू की जरूरत पड़ेगी। इस कैलकुलेशन पर बात तब करेंगे जब उम्मीदवार सामने आ जाएंगे, क्योंकि वो चेहरे पर बहुत हद तक डिपेंड करता है। लेकिन यह भी सच है कि भाजपा विपक्ष की तुलना में मजबूत स्थिति में है। अभी तक बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar, केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद, उपराष्ट्रपति M Venkaiah Naidu, छत्तीसगढ़ की राज्यपाल अनुसुईया उइके, झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू के नाम की चर्चा चल रही है। लेकिन यह भी ध्यान में रखना चाहिए कि भाजपा ने राष्ट्रपति पद के लिए हमेशा चौंकाने वाले फैसले लिए हैं। इनमें भले ही मौजूदा राष्ट्रपति की बात कर लीजिए आप। इसीलिए यह देखना होगा कि भाजपा किसको आगे बढ़ाती है, किसके नाम को आगे बढ़ाती है, क्योंकि भाजपा ने अभी तक किसी के नाम की घोषणा की नहीं है। यह देखने वाली बात होगी। तो यह राष्ट्रपति पद की हमारे देश में कैसे चुने जाते हैं राष्ट्रपति, उसकी एक प्रक्रिया है। नमस्कार, आप बने रहे मेरे साथ।